नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। फिर से हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ, एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपने अपने Facebook पे, यानी आपका कोई Facebook प्रोफाइल है और आपने उसको प्रोफाइल की जगह पेज में कन्वर्ट किया है, लेकिन पेज में कन्वर्ट करने के बाद भी आपके Facebook पे फॉलो बटन शो नहीं हो रहा है और जो है कि सभी लोग आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज रहे हैं, तो किस तरीके से आप लोग अपने जो है कि Facebook पेज को फॉलो बटन वहाँ पे लगा सकते हैं, किस तरीके से फॉलो बटन उस पर ऑन कर सकते हैं। तो तीन सेटिंग मैं आप लोगों को बताऊंगा। तीनों सेटिंग अगर आप लोग कर लेंगे तो आप लोगों को आपके Facebook पेज पे फॉलो बटन शो होगा और इससे ज़्यादा फॉलोअर बढ़ेंगे और आपका Facebook जो पेज है उस पर कोई भी फ्रेंड रिक्वेस्ट नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो भी कर लीजिएगा इस तरीके की वीडियो पाने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपके पास एक Facebook का प्रोफाइल है और आपने उसको पेज में कन्वर्ट किया है ताकि आपका जो Facebook है वो मोनेटाइज हो सके, तो किस तरीके से आप लोग उसको फॉलो बटन उस पर लगा सकते हैं, क्योंकि सभी लोगों का यही प्रॉब्लम होता है, जो लोग भी प्रोफाइल से पेज में कन्वर्ट करते हैं अपने Facebook को तो वहाँ पे फ्रेंड रिक्वेस्ट आता है। और आप लोगों को पता ही है, जब आप अपने प्रोफाइल को Facebook जो है कि प्रोफाइल होता है उसको पेज में कन्वर्ट कर लेते हैं तो अगर कोई भी फ्रेंड रिक्वेस्ट आएगा तो आप लोग उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। वहाँ पे एक पॉपअप शो होने लगता है जिसमें लिखा होता है कि यह जो है कि Facebook के गाइडलाइंस के खिलाफ है और आप लोगों को कोई रिक्वेस्ट नहीं भेज सकता है, सिर्फ आप लोगों को पेज को फॉलो कर सकता है। तो यहीं पे बहुत सारे लोग परेशान होते हैं किस तरीके से फॉलो बटन उस पर लाया जाए। इसी पे मैंने सोचा कि एक वीडियो बना देता हूँ जिसको देख के आप सभी लोग अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे और आसानी से उस पर फॉलो बटन लगा लेंगे। तो इसमें मैं तीन सेटिंग बताऊंगा। इन तीन सेटिंग को अगर आप लोग कर लेते हैं तो आपके भी जो है कि प्रोफाइल पे यानी आपके पेज पे फॉलो बटन आ जाएगा और इससे आप लोगों के फॉलोअर ज़्यादा गेन होंगे और जो है कि फ्रेंड रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन है वो खत्म हो जाएगा, सीधे फॉलो बटन वहाँ पे शो होगा। तो इसके लिए मैं आप लोगों को लेकर चलूँगा अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और वहाँ आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरीके से आप लोग तीन सेटिंग करके फॉलो बटन लगा सकते हैं। चलिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे और वहाँ आप लोगों को पूरी जानकारी दूंगा। तो जो तीसरा वाला सेटिंग है, जो आखिरी वाला सेटिंग, उसको जरूर देख लीजिएगा ताकि आप लोगों का जो फॉलो बटन है वो आसानी से आ जाए। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के।
तो अब मैं आ गया हूँ अपने जो है कि मोबाइल के स्क्रीन पे और यहाँ आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरीके से आप लोग अपने जो है कि Facebook को यानी जो आपका प्रोफाइल है उसको आप लोगों ने पेज में बदला हुआ है, लेकिन आप लोगों के सामने प्रॉब्लम आ रहा है कि आपके Facebook पे जो है कि फ्रेंड रिक्वेस्ट आ रहा है और फॉलोअर का बटन नहीं आ रहा है। तो किस तरीके से आप लोग उसको चेंज करेंगे इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। तो इसमें आप लोगों को मैं तीन सेटिंग बताऊंगा, ये तीनों सेटिंग कर लेंगे तो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट की जगह अगर आपके जो है कि आपने प्रोफाइल आप बनाए हुए हैं, आपका जो प्रोफाइल है उसको पेज में बदले हुए हैं, तो आप लोगों को फ्रेंड रिक्वेस्ट आता होगा। लेकिन जब ये सेटिंग कर लेंगे तो आप लोगों का फॉलो बटन शो होगा और आप लोगों को आसानी से लोग फॉलो करेंगे, ना ही फ्रेंड रिक्वेस्ट आएगा। तो इससे क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा फॉलोअर गेन होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फॉलोअर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को करना क्या होगा, आप लोगों को अपना प्रोफाइल जो है कि इस तरीके से ओपन कर लेना है। यहाँ पे आप लोग मेरा प्रोफाइल देख सकते हैं, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है थ्री डॉट पे। अब जैसे ही आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा आप लोगों के सामने। इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। पहले ही मैंने बताया है तीन सेटिंग आप लोगों को बताऊंगा, ये तीनों सेटिंग कर लेंगे तो आप लोगों का फॉलो बटन शो होने लगेगा। तो जो आखिरी वाला है वो सबसे ज़रूरी है, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे देखिए इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं followers and पब्लिक कंटेंट, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो भी मैंने सेटिंग की है, जैसे who can follow मी, यहाँ पे पब्लिक है, who can see your followers on your timeline public है, who can see the people page and list your follow, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पब्लिक है। Who can comment your public post, यहाँ पे पब्लिक है। Public most notification, post notification, ये भी पब्लिक है। पब्लिक प्रोफाइल इंफॉर्मेशन, ये भी पब्लिक है। यानी जो भी मैं सेटिंग यहाँ पे आप लोगों को दिखा रहा हूँ, यह जो है कि सेटिंग आप लोगों को कर लेना है। यह सेटिंग जब आप लोगों की हो जाएगी तो समझ लीजिए पहला आप लोगों का सेटिंग कंप्लीट हो गया। अब चलिए दूसरा सेटिंग के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो दूसरा सेटिंग यहाँ पे यही गलती करते हैं सबसे ज़्यादा लोग, जिसकी वजह से फ्रेंड रिक्वेस्ट आता है, लोग उनके पेज को फॉलो नहीं करते हैं, जिससे फॉलोअर नहीं बढ़ता है, क्योंकि वहाँ पे फॉलो का बटन इससे जो है कि शो नहीं होगा तो कैसे आपके पेज को लोग फॉलो करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आ रहा है who people find your connect you, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। अब जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे मैंने जो सेटिंग किया है वो आप लोगों को कर लेना है, तभी आप लोगों को फॉलो का बटन जो है कि दिखाई देगा। और आखिरी में बताऊंगा किस तरीके से आप लोग चेक कर सकते हैं कि फॉलो का बटन शो हो रहा है कि नहीं। अब यहाँ पे देख सकते हैं who can send your friend request, तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, फ्रेंड ऑफ फ्रेंड करना है, ना कि आप लोगों को एवरी वन करना है, आप लोगों को फ्रेंड ऑफ फ्रेंड करना है। Who can see your friend list, तो आप लोग पब्लिक भी कर सकते हैं और इसको जो है कि दूसरा जो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है वो भी आप लोग कर सकते हैं, ये अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैंने पब्लिक किया हुआ है, सारे लोग देख सकते हैं। People with your email address, कौन आपका ईमेल एड्रेस देख सकता है, वो भी आप लोग चाहें तो अनलिस्टेड कर सकते हैं या फ्रेंड कर सकते हैं। People with your phone number, कौन आपका फ़ोन नंबर देख सकता है, ये भी आप लोग चाहें तो फ्रेंड ऑफ फ्रेंड कर सकते हैं। ये यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, नो वन आ रहा है, फ्रेंड एंड फ्रेंड आ रहा है, पब्लिश कनेक्शन, तो ये सारी चीज़ें आ रहे हैं, वो अपने हिसाब से कर लीजिएगा। ये जब सेटिंग आप लोग कर लेंगे तो अब आप लोगों का जो प्रोफाइल है जहाँ पे फॉलो बटन शो नहीं हो रहा है वो फॉलो बटन शो होगा। लेकिन किस तरीके से चेक करेंगे कि आपका जो प्रोफाइल है उसमें फॉलो बटन शो हो रहा है कि नहीं, क्योंकि बहुत लोग यही बोलेंगे लास्ट में कि आपने गलत जानकारी दे दी है, आपको पता नहीं है, तो वो भी मैं सबसे पहले शो करा देता हूँ। नहीं तो आप लोगों को पता है यहाँ से बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो कि उल्टा सीधा कमेंट करने लगते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जब आप अपने प्रोफाइल पे आएंगे तो यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहा होगा, अपने सी डैशबोर्ड के सामने यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहा है, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे व्यू एस दिख रहा है, आंख वाला जो चिन्ह बना है ना, इस पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इस पे क्लिक कर देंगे तो थोड़ा सा आप लोगों को वेट करना है। अब देखिए यहाँ पे फॉलो शो हो रहा है। इसी तरीके से आप लोग भी जब ये सेटिंग जो बताया हूँ मैं तीन कर लेंगे तो आपका भी फॉलो यहाँ पे शो होने लगेगा और आपको लोग फ्रेंड रिक्वेस्ट नहीं, सीधे follow batan पे क्लिक करके फॉलो कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए। पसंद आए तो लाइक जरूर करें और पेज को फॉलो नहीं किया तो पेज को फॉलो भी कर लीजिएगा। अगर यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं तो यूट्यूब को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।